नमस्कार दोस्तों, आज पूरा भारत देश स्वतंत्रता दिन का जश्न मना रहा है। आप सबको ढेर सारी शुभेच्छाएं दोस्तों। दोस्तों, हमारे जवानों ने प्राणों का प्राण न्योछावर किए हैं आज़ाद कराने के लिए हम सबको। और दोस्तों, उनके चरणों में आज पूरे दिल से श्रद्धांजलि देते हैं और वंदन करते हैं, शत शत वंदन करते हैं। दोस्तों, इस पेंडे पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन जो पूरे विश्व में आज पूरे विश्व को एक सकंजे में ले चुका है, मैं आज इस मौके पर आपको थोड़ी बात करना चाहता हूं। दोस्तों, मार्च 15 मार्च से लेकर आज 15 अगस्त तक, कल तक के आंकड़े जो बता रहे हैं वो कोविड नाइन्टीन की वजह से उनचास हजार लोग मर चुके हैं। और दोस्तों, आपको आश्चर्य होगा कि तंबाकू एवं धूम्रपान से होने वाले रोगों से 15 मार्च से आज 15 अगस्त तक साढ़े पाँच लाख से ज़्यादा लोग मर चुके हैं। तो खतरनाक क्या है? खतरनाक क्या है? वायरस है या व्यसन? तो दोस्तों, हमारे शहीदों ने जो हमारे, हमारे उनके प्राणों की जो बलि चढ़ा दिए हैं, उनके लिए हम सोचते नहीं हैं क्या? हमें अपनी जान की कोई परवाह ही नहीं है। दोस्तों, उन लोगों ने हम जी सके इसलिए उनके प्राण न्योछावर किए हैं। सच्चे अर्थ में अगर उनको श्रद्धांजलि देना है, उनको याद करना है, तो आज व्यसन मुक्त हो जाइए। दोस्तों, कोविड नाइन्टीन में पूरे भारत देश का अरबों खरबों रुपए का अर्थतंत्र स्थगित कर दिया, अर्थव्यवस्था को बंद कर दी गई, सामाजिक व्यवस्था को बंद कर दी गई। क्यों? क्योंकि आपके प्राण बच जाए, आपकी जान बच जाए, और आपको अपनी जान की कोई कीमत नहीं है। तंबाकू एवं धूम्रपान का जहर आपके शरीर में डालकर आप क्या कर रहे हैं आप खुद जानते हैं। लेकिन दोस्तों, ये बलिदान जो हमारे सैनिकों ने दिया है, इसके लिए आप बेशर्म हैं। मैं साफ कहना चाहता हूं, क्योंकि आप लोगों को उनके बलिदान की कोई कीमत नहीं है। अगर कीमत होती तो आप आज ही व्यसन मुक्त हो जाइए। दोस्तों, मैं आपको इसलिए ये बात कह रहा हूं कि पूरे विश्व में प्रतिस्पर्धी देश एवं विश्व के हमारे दुश्मन देश, भारत देश में पैंसठ प्रतिशत युवा धन है जो 35 साल की आयु है जिनकी, यानी कि पूरे विश्व में सब, सबसे यंगेस्ट कंट्री अगर कोई है तो वो भारत देश है। और सबकी नजर भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है, उसको रोकने का है। दोस्तों, मैं पूरे ये भारत देश के 35 साल के नवयुवान हैं, उनको मैं बचाना चाहता हूं दोस्तों, क्योंकि पूरे विश्व की नजर यहां पर है। अगर युवा धन हमारा खत्म हो जाएगा तो भारत देश खत्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, हमें ये नहीं करना है, हम अब जागना है। हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, रोकने के लिए बहुत सारे लोग पीछे पड़े हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे फिर एक बार कहना चाहता हूं कि अगर मैं इसलिए आपको चेतावनी भी दे रहा हूं और मुझे डर भी लग रहा है जो आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूं, मुझे डर है कि यह कोविड नाइन्टीन किसको असर हुआ है, जिनकी रेजिस्टेंस पावर कम था, उनको यानी कि बूढ़े लोगों को इसका ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। दोस्तों, आने वाले दिनों में ऐसा भी वायरस आ सकता है कि जिसके शरीर में, जिनकी बॉडी में निकोटीन ज़्यादा है, उनको ये वायरस असर करेगा। क्योंकि, क्योंकि अब मिसाइलों से, बम धड़ाके से युद्ध होने वाला नहीं है, अब ये जैविक युद्ध होने जा रहा है दोस्तों आने वाले दिनों में। तो जैविक युद्ध में हमारी अपनी खुद की बॉडी को बचाने के लिए, हमारी जान को बचाने के लिए हमें पहले तंदुरुस्त रहना पड़ेगा, हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाना पड़ेगा और बढ़ाने के लिए सबसे पहली शर्त यह है कि आप व्यसन मुक्त हो जाइए। दोस्तों, आज इस स्वतंत्रता पर्व पर फिर एक बार आप सबसे मैं दो हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि प्लीज़ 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 व्यसन मुक्त हो जाइए। अब आपके परिवार के लिए, आपके लिए, देश के लिए। दोस्तों, फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुभेच्छाएं और आप खुश रहे, आबाद रहे, दुनिया की हर खुशी आपके पाँव चूमे, यही उम्मीद के साथ वंस अगेन दोस्तों, congratulation on this national festival Independence Day and my friends, leave tobacco and enjoy your life. Thank you. Vande Mataram.